और जेडियू की नेता केसी त्यागी ने नितीश कुमार को लेकर एक बड़ा बयान दिया है नितीश कुमार के बारे में उन्होंने कहा है कि ना तो वो संयोजक बनना चाहते हैं और ना ही नितीश कुमार प्रदानमंत्री बनना चाहते हैं उन्होंने ये भी कहा कि हालांकि वो दोनों पदों के लायक हैं लेकिन नितिश कुमार का मकसद विपक्षी एकता को बनाये रखना है ये बात कही है केसी त्यागी ने जेडियू का मुख्य परवक्ता कैसी त्यागी एक सवक्त हमारे साथ मौजूद है त्यागी जी गडबंधन की बैठक है आपके इंडिया अलायंस की 31 तारीक और इससे ठीक पहले नितिश कुमार का बयान आता है कि हमको तो कॉडिनेटर बनना ही नहीं जाना संजुजग बनन जारू के साथ ये कहते हुए फक्र भी है कि इसकी सुर्वात हमारी की हुई है एक साल पहले मम्ता बनर जी केजरिवाल जी केसी आर और अखिले स्यादो जी गैर कांग्रेसी गैर भाजपई मोर्चा बनाने में लगे हुए थे पिछले साल 25 सितमबर को देवीलाल जी की समर् पहली बार ये विचार मितीस कुमार जी के जरिये प्रोपेगेट हुआ कि बगेर कॉंग्रेस पार्टी को शामिल किये कोई बड़ा और बढ़िया विकल्प नहीं बन सकता और उसी के बाद एकता की प्रियास हुए और हमें परसनता है कि पट्रना की एतिहासिक जो हुई है उसके बाद ही इंडिया का जनम हुआ विपक्षी दिलों की एकता हुई और ममता बनर जी केजरिवाल और अखलेस यादो कॉंग्रेस पार्टी के साथ बैटे दिखाए दिए और बीजेपी के नेता तरुन चुग ने इंडिया गटबंधन पर पलटबार किया है और उन्होंने कहा है कि ये इंडिया गटबंधन नहीं है ये गमंडिया गटबंधन है तरुन चुग ने ये भी कहा कि 140 करोड देशवासियों का वरोसा तदान मंत्री मोधी पर है गमंडिया गठबंदन इस तरह अहंकार वे परिवारवाद में लिप्त है कि एक दूसरे को नेता मानने को त्यार नहीं लालू जी नितिजी को नेता नहीं मानते नितिजी ममता जी को नेता नहीं मानते ममता जी राहूल गंदी को नेता नहीं मानते राहूल गंदी किसी को नेता नहीं मानते ऐसी स्तीती के अंदर जब गमंड की परकाश्टा हो रही हो और गमंठियां गठमंदन के नेता मुंगेरी लाल का हसीन सपना देख रहे हैं पर देश की जनता के मन में मोदी है